तो हेलो गाइस, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द medical scientist में। आज एक बार फिर हम हाजिर हैं एक नई वैकेंसी के साथ और एक बम्पर वैकेंसी के साथ। nhm UP की तरफ से एक वैकेंसी निकली है जिसमें लगभग सत्रह हज़ार प्लस पोस्टों पे कॉन्ट्रेक्चुअल वैकेंसी दी गई है। उन पोस्टों में ANM, staff nurse, lab technician, pharmacist और एलोपैथिक जैसी कई पोस्टों पे वैकेंसी निकली गई है। उसकी डिटेल्स मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। प्रोग्राम नेम nhm, उसके उसके अंदर में staff nurse, lab technician, pharmacist, allopathic, ANM, इन सब की पोस्ट निकली है। जो लगभग अगर बात की जाए तो टोटल पोस्ट है सिक्स एटी फोर, स्टाफ नर्स की टू एटी टू, lab technician की, pharmacist की है दो सौ नौ और anm की आठ सौ सात पोस्टें हैं इसमें। <clears throat> पे ग्रेड की बात करूं तो स्टाफ नर्स का पे ग्रेड उन्नीस हज़ार एक सौ एक, lab technician का तेरह हज़ार छः सौ छियासठ, pharmacist का उन्नीस हज़ार एक सौ एक और anm का दस हज़ार नौ सौ पंद्रह पे ग्रेड इसमें रखा गया है। फिर सेकंड प्रोग्राम की बात करें तो नाम है डीएचएस। इसके अंदर स्टाफ नर्स नौ सौ तेरह post, staff nurse HDU तीन सौ छिहत्तर पोस्ट, इसमें सैलरी रहेगी बीस हज़ार और तीस हज़ार, बेस ऑनरिया हो गया इसमें बीस हज़ार तिरसठ का plus rest H D U allowance दिया जाएगा। फिर एक नई वैकेंसी होगी pharmacist, staff nurse trauma centre के लिए, lab technician ट्रॉमा सेंटर के लिए, lab technician, स्टाफ नर्स, ये सभी पोस्टें इसमें आई हुई है। फिर मैटरनल हेल्थ की बात करूँ उसमें staff nurse, ANM, lab technician, इन सभी की पोस्टें है। कम्युनिटी प्रोसेस की बात की जाए तो उसमें स्टाफ नर्स, lab technician, इन सब की पोस्टें हैं। और आरबीएस के नाम के जो प्रोग्राम है उसमें staff nurse, lab technician, pharmacist और anm की वैकेंसी है। फिर चाइल्ड हेल्थ में सिर्फ स्टाफ नर्स की वैकेंसी है और P B P M A B H I M उस उस प्रोग्राम में lab technician की पोस्ट है दो सौ चौहत्तर। फिर फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन है उसमें lab technician, स्टाफ नर्स और anm की वैकेंसी आई हुई है। फिर बात करूँ नेशनल प्रोग्राम में pharmacist की, lab technician, lab technician N V S C P में इन सभी की पोस्टें आई हुई है। और एन सी डी नाम के प्रोग्राम जो है उसमें स्टाफ नर्स, स्टाफ नर्स और स्टाफ नर्स की पोस्टें हैं जो अलग अलग प्रोग्राम के तहत ली जाएगी। ब्लड बैंक में lab technician और स्टाफ नर्स की वैकेंसी है। और अगर ट्रेनिंग की बात की जाए उसमें lab technician की पोस्टें हैं, ग्यारह पोस्टें हैं। तो टोटल सत्रह हज़ार दो सौ इक्यानवे पोस्टों पे वैकेंसी आई हुई है। आप सभी जो उसमें एलिजिबल है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ दिखाई देगी भाई, आपको जो इनहेबिटेड होगा, जो रिजर्वेशन होगा उसको प्रोवाइड किया जाएगा, जो डोमिसाइल होगा यूपी का उसको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। अगर इसमें लाइव ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात की जाए तो सत्ताईस ग्यारह को बारह बजे से शुरू हो गए हैं। और अगर क्लोजर की बात की जाए तो एप्लीकेशन इसमें बारह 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 दिसंबर दो हज़ार बाईस तक चलेगा, रात को बारह बजे तक।
फिर अगर इसमें बात करें सभी एग्ज़ाम होगा और अगर परसेंटेज के बाद एग्ज़ाम के बाद अगर उसके अंदर सीबीटी एग्ज़ाम होगा, उसके एडिशनल परसेंटेज दे दिया जाएगा, जिसमें एक्टिव इंगेजमेंट होगी किसी का एक्सपीरियंस के हिसाब से उसमें मार्क्स मिल जाएंगे। अगर पाँच परसेंट मार्क्स मिलेंगे अगर उसने छः महीने का होगा कोविड के अंदर अगर उसका इंगेजमेंट था तो, और या फिर दस परसेंट मिलेंगे जो उसका अगर एक ईयर का कोविड में इंगेजमेंट हुआ। और अगर बात की जाए पंद्रह परसेंट मार्क्स मिलेंगे अगर उसका एक साल और छः महीने का इंगेजमेंट दिखाई दिया। फिर सीबीटी बेस्ड होगा टेस्ट। सीबीटी टेस्ट में जनरल की कैटेगरी की कट ऑफ रखी गई है minimum thirty three percent marks out of hundred. OBC non creamy layer की minimum thirty percent marks means thirty marks out of hundred. और एस सी एस टी और पी डब्ल्यू डी की मिनिमम ट्वेंटी फोर परसेंट मार्क्स रखे गए हैं आउट ऑफ हंड्रेड। इसी के साथ अलग अलग कैटेगरी में आप देख सकते हो आपकी कौन सी कैटेगरी है, उसमें क्या आ रहा है। और जो एलिजिबिलिटी है वो स्टाफ नर्स की एलिजिबिलिटी के लिए बात करें तो इसमें diploma in nursing and midwifery और एस सी बी एस सी अगर nursing कर रखी होगी इसने उसके भी वो भी एलिजिबल होंगे। ANM certified diploma in auxiliary nursing and midwife by recognise institute होना चाहिए। pharmacist एलोपैथिक उसके अंदर intermediate with diploma pharmacy degree in pharmacy, ठीक है। और lab technician के लिए degree in medical laboratory technology और intermediate ten plus two plus in science with diploma in medical laboratory technology को माना गया है। इन सभी में ये है कि आपको रजिस्ट्रेशन यूपी काउंसिल के अंदर भी रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। सभी में एज लिमिट अठारह से चालीस साल की एज लिमिट रखी गई है। उसी के साथ <clears throat> सिलेक्शन प्रोसेस में पहले एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, फिर टेस्ट सिटीज़ दी जाएगी आपको, उसके अंदर टेस्ट होगा आपका, फिर उसके बाद जो कट ऑफ निकलेगी फिर वो बताया जाएगा, क्वालिफाइंग लोगों को लिस्ट निकाली जाएगी, ठीक है। फिर और इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन की बात करूँ तो एज लिमिट की बात की थी हमने। इसके अलावा डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए तो फोटोग्राफ वगैरह ये आपको डॉक्यूमेंट्स की मैं इसका इस पूरा लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो, ये पूरी इंस्ट्रक्शन पढ़ सकते हो, कौन सा डॉक्यूमेंट्स किसको क्या चाहिए, कब कैसे फिलअप करना है, सभी तरीके से आपको दिखा। अगर किसी भी अगर कोई इंक्वायरी हो तो आपको ten to five P M तक वर्किंग डेज में ये नंबर दे रखी helpline number zero two two six one three zero six two one nine, इस पर हेल्पलाइन नंबर पे फ़ोन कर सकते हो और या फिर ईमेल भी कर सकते हैं N H M U P recruitment at the rate Gmail dot com पर। और या फिर साइट वेबसाइट विजिट कर लो W W W dot U P N R H M dot G O V dot in, इस पर जाके आप सारी डिटेल्स ले सकते हो। इसी तरह के वीडियोज़ के लिए हमें फॉलो करें, आगे जो भी जानकारी आएगी उन सभी जानकारी का आप तक पहुंचाया जाएगा। धन्यवाद, थैंक यू।